गुरखपुर में भी आरेक्षन को लेकर सपासहित अन्य संगठन सड़कों पर उत्रे हैं। सपासहित अन्य संगठनों द्वारा भारत बंद का आहवान किया गया। इसी कड़ी में महानगर के अमबेटकर चौक पर सपासहित अन्य SCST एवं OBC संगठरों ने भारत बंद का एलान करते हुए व्यापारियों से दुकाने बंद रखने की अपील की है। इस दौरान हाथों में जंडा पैनर, पोस्टर लेकर प्रदर्शन करते भी नजर आए। प्रदर्शन शांति पूर्ण धंक से संपन किया जाएगा, इस दौरान जिलाधिकारी के माध्यम से महामहीम राष्टुपती महोदया को ग्यापन सौपा जाएगा। इस अवसर पर पूरे विधायक, रिविजे बहादुर यादव, अखिलेश यादव, कीर्थी निधिपांडे, सिंगहासन यादव, मनुरोजन यादव, राजुतिवारी सहित, अन्यपार्टी के पदाधिकारी और कार्यकरता मौजूद रहे। इस संबंध में मीडिया कर्मियों से बात करते हुए सपाके जिलाध्यक्ष प्रिजेश कौतम और एडियम सिटी अंजनी कुमार सिंग ने बताया। शमानता पाने के लिए मिला है लेकिन भारती जनता पालिटी की सरकार ने साजिस के तहट उस आरच्छड को लश्ट करना चाहती है और जातियों में जाति का बटवारा करना चाहती है। में समाजवाधी पार्टी के राश्टी अध्यच माननी सीरी अखिलेश जादोजी ने हम सबको निर्देशित किया है किस भारत्बंद कोetrल के समर्थन में हम समाजवादी पार्टी जनपत गोरकूर पुर्जोर तरीके से हम उसका विरोध करते हैं और भारत का समर्थन करते हैं इसी करम में आज हम लोग यहां गोरख कूर में समाजबादी पार्टी के नेतागर करकरतागर और अनुसुची जाद जन जाद के जो लोग है इसमें बरचर कर हिस्सा लिये हैं आज कुछ कुटो द्वारा बारत बन जितकी है आवान किया गया था इसका हम लोगों को फुर में संग्यान था हम लोगों के द्वारा पुलिस में स्टेट फीसर्व कर रुटिया लगाई गई है और पूरी व्यवस्ता जो है स्विचारू रूट से चल गई किसी प्रगार की कोई समस्या नहीं है और कहीं कुछाने भी बंदू जाता है नहीं को ऐसी समस्या नहीं है आप चम्रा गुमागे द्रेख सकते हैं सभी दुबाने खुले होगी है